वेलकम बैक माई यूटूब चनल लिद्वांगन में आप सभी का स्वागत एक और नहीं वीडियो में आज मैं जा रहा हूँ भेलाए मुझे इन्विटेशन मिला हुआ है आज इस्पेसल क्योंकि घर में हो रहा है बोर बोर मसीन आज चुके हैं लगभग आदा घंटे पहले आये हुआ है अभी बचा हुआ है साड़े नौ बच चुके हैं नौ बजे वहां पर पहुंच गया है हम लोग को बुलाये हुए थे सुबह से लेकिन मैं बोला कि जब तक कि गाड़ी नहीं आएगा मैं नहीं आओंगा क्योंकि घर में कुछ कुछ काम है वो काम मैं करके आन 20 घंटे कभी कभी प्रावलम आ जाते हैं तो प्रावलम ना आ है मैं ऐसे भगवान से रिक्वेस्ट करता हूं अच्छे से हो पानी भरपूर मात्रा में निकले तो चले मैं निकलता हूं मम्मी के घर और मेरी हाँ वाईब अभी तैयार हो रही है अब मैं तो रेडी हो चुक हैं अभी मैं घर से निकल गया हूँ मैं अपने घर से एक दो किलिम्टर आस पास में पहुंच चुका हूँ यह आपका हत्खोच चौंक है यह सामने आपको देख रहा है पेट्रोल टंकी है और जैस्ट सामने में हैं रेलबे क्राशिंग कि अपना पहुंच गया है चौंक महुचने वाले हैं सुबह सुबह देख सकते हूं यहां पर बहुंच ज्यादा गाड़िया भी चलती है यह आपका हाइवे तो नहीं बहुत सकता है लेकिन यह जो बाइपास रोड है यहां पर आपको बड़ी बड़ी गाड़िया देखने क मिल जाएगा यह सिदह सिदह आपको लिखे जाएगा चाओनी चाओं के लिए इस साइड में कई बार आ चुका हूं और यहां से आप लोग राइट की और जा सकते हो जामूल के लिए भी जा सकते हो सिदह सिदह चाओनी के लिए यहां पर आसपास में बहुंच सारे प्लां का टाइम बता आया हुए तब तक कि हम लोग पहुंची जाएंगे तो चले चलते हैं हैं यहां पे बोर मसिन लग चुके हैं अभी मम्मी अभी थoso की तैयारी कर रहे हैं और भी नानी यह पहाई हुए है पापची सान्थ में और यह एक चुट वाला सालेश हुई है यह रावल भी आ और साथ में जो मशीन वाले लोग आये हैं वहाँ पर खड़े हुए हैं बस यह पूजा पाट हो जाएगा फिर यह काम स्टार्ट हो जाएगा हम लोग अभी दस मिनट पहले पहुचे हुए हैं अभी भाईया पूजा कर रहे हैं इस रच से दिखाए देता है यह मशीन गाड़ी वहाँ पर सामने में खड़ा हुआ है तो सब धिर धिर अपन पूजा पाट करेंगे फिर काम स्टार्ट होगा मसीन वाले गाड़ी वहाँ पर खड़ी हुए है पाइप के दोरह यहां तक लाए हुए हैं तेम बड़े मामजी वहाँ पर खड़े हुए हैं यह देखे खड़ाई के लिए कुछ समान ला रहा है मुझे भी नहीं पता है कि कैसे खड़ाई करते हैं इसको कैसे लगाएंगे अब लगने के बाद ही समझ में आएगा तो कुछ भीया लोग यहां पर पहुंचे हुए हैं यह लेकर मक के में आज़ करते हैं जैसे ही पानी के जब शुरोद जब आया ना तो उसमें जीटा ना पड़े दिवालों में इस कारहं से उसको लगाया बहाता है जैसे ही इसे होगा आपलोगों दिखिए कि प roup कैसे किया जाता है जाता है तो अब आप पाइप लगा रहा है ताकि नीचे खुदा ही कर सके उसके उपर में यह पट्टी लगा रहा है लगा रहा है तो अब आप माएगा नीचे में नर्या लखा हुआ है तो इसको दबा रहे अंदर यह देखें की साथ लिया हुआ है नारे के बाहर निकल रहा है तो इसको रहा है तो इसको निकल रहा है आज पास के परोटी लोग दिया लोग भी देखने के लिए आए हैं आपके तो इसको रहा है अपने लाइब में मैं फ़र्ट रहा हुआ है कर दो को कर दो कर दो दो कर दो कि लिए उसको रहा है जयसा जयसा अंगर जाते जायगा, तोचना, आग दागी करते जायगा ना गूमने दोगे में जाते जायगा, इसे में को जर्प मेरत की नी करता है, तो जारा अत्रा रिश्षार्क ही हो जाएगा झाल झाल जा नहीं ए बोरी इंखको दे आज कर नहीं दो केसंग डालने वाला है च्राइक का 22 के था लगेगा उसके बाद फिर्वाई स्टाइब करेगा और इससद में चुटी यह जिदला हमागन चुके लाए पुर पंपतो 'll लाँगा कि पाइप लगना इस्टार्ट हो गया यह जो पाइप आप लोगो दिखाए दे रहा है यह पुरा 22 फिट का है तो ऐसे ही तीन पीस डालने वाला है 66 फिट तक है उसके बाद फिर अभी पहला डल चुके हैं यह सेकंड है यह लोग बहुत महनत करते हैं बहुत जादा महनत इसके सामने में हम लोग कुछ भी नहीं है देखो तीन आदमी उपर से उठा रहा है एक वहाँ पे खड़ा हुआ है और आप लोगों मैं दिखा रहा और यह लोग पहला है अन्य च्छत में खड़ा हुआ है इस भाई साब ने देखो पाय को पैसे रहंगभण किया एक उपर च्छत में यह देखिए बहुत महनत लगता है इसकाम में कि यहां पे 66 फीट में निकल गया अपना गिट्टी इस रच से होता है आज देख सकते हो अभी पानी आ गया है और यह सकतर फीट में आया हुआ है अभी हम लोग करा रहें 300 फीट के आसपास इसमें देख सकते हो पानी डाल रहा है अभी लगभग 285 फीट हो चुके हैं तीन पाइप और बच्चा हुआ है इसका जो फर्स्ट अधार आया हुआ था 170 फीट के आसपास में आया हुआ था सेकंड़ार के लिए देख रहे हैं सेकंड़ार भी लगभग आ चुके हैं हम लोग जो बोर रहे हैं कि साड़े 300 फीट तक के करना करके लेकिन इन लोग के पास ना पाइप नहीं है अगर हो जाएगा जुगार तो इन लोग नाने की कोशिस कर रहे हैं और आज जो मौसम है बदला हुआ सा है यह देखें नीचे में पानी उपर की और आ रहा है लगातार पानी यहां पे पानी तो वसे आग बूरा फिर भी हम लोग बोर रहे हैं कि साड़े 300 फीट करने के लिए अभी देखते हैं कितना करे का बसे तो इन लोग 500 बोल रहे हैं फ्रेश के लिए अब साड़े 300 फागर हो जाता है तो अच्छी बात है सुबह साड़े 11 बजे स्टार्ट हुआ था अभी लगवा साड़े से बच चुके हैं जिस में पानी ज्यादा के राता करके कुछ देर के लिए बंग कर दिया थे और जिस में स्वानों ना भी खा रहा थे तो एक अभी लगवगे 290 का रनिंग कर रहा है अंदर से इतने सारे देख सकते हो जिट्टी निकले हुए जिरा गेट्टी और अभी भी निकल रहा है थोड़ा थोड़ा